Hello friends, welcome back in third part of third chapter water resources. I hope आप सब हैप्पी एंड फाइन हो। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में इसी चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे multipurpose river projects and integrate water resource management. इस टॉपिक के बारे में हम पढ़ेंगे और इस पूरे टॉपिक में हम आज डैम के बारे में ही स्टडी करेंगे कि डैम क्यों हो, क्यों बनाया जाता है, किस पर्पस के लिए बनाया जाता है, इनका किस किस चीज़ में यूज़ किया जाता है इसका, इन सब के बारे में ही हम जितना भी टॉपिक पढ़ेंगे ना, ये पूरा डैम के बारे में ही होगा। तो चलो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। But how do we conserve and manage water, मतलब हम किस तरह से पानी को कंजर्व और मैनेज करें। Archaeological and historical record show that from ancient time we have seen, we have been constructing sophisticated hydraulic structure like dams built of stone rubble, reservoirs, lakes, embankments and canals for irrigation. मतलब जितने भी आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स हैं, जितने भी हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं, ये हमें ये दिखाता है कि एंशिएंट टाइम में भी हम क्या करते थे, जैसे बावड़ियाँ बनाते थे, बावड़ियों का निर्माण करते थे, रिजर्वियर्स का निर्माण करवाते थे, कैनाल्स का निर्माण करवाते थे, ठीक है। इन सब का निर्माण क्यों करवाते थे? ताकि हमारा जो पानी है वो कंजर्व और मैनेज होके रह सके, जो पानी है उसकी कमी ना हो और ये कंजर्व होके रह सके। तो इस चीज़ के लिए हम निर्माण करते हैं। जैसे जो पहले के जो रूलर्स होते थे ना, वो क्या करते थे, बावड़ियों का निर्माण करवाते। जैसे हम, आ, हम कोई भी कहीं भी प्लेस पे जाते हैं तो वहाँ पे हम अगर पुराने किलों में जाके देखते हैं ना, तो वहाँ पे बावड़ियों का निर्माण हमें ज़रूर देखने को मिलता है कि पहले के जो रूलर्स थे वो किंग्स वगैरह थे, वो बावड़ियों का निर्माण ज़रूर करवाते थे अपने पैलेस के अंदर, ताकि वहाँ पे पानी जो है वो कंजर्व और मैनेज होके रह सके। तो ये हाँ, ये जितनी भी हम ट्रेडिशन है ना, ये एंशिएंट टाइम से ही अभी तक फॉलो कर रहे हैं। Surprisingly we have continue this tradition, इसी ट्रेडिशन को हम कंटिन्यू करते हुए आ रहे हैं in modern India, modern India के अंदर भी by building dams in most of the our river basins. हम क्या करते हैं कि अब है ना रिवर्स के ऊपर क्या है डैम्स वगैरह बना लेते हैं। पहले बावड़िया वगैरह बनाए का निर्माण करवाया जाता था, अब डैम्स वगैरह बनाना स्टार्ट कर दिया हमने। तो इस तरह से है ना, मतलब पानी को हम कंजर्व भी कर सकते हैं और मैनेज भी करके रख सकते हैं। इस बॉक्स में थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो मैं ये आपको बता देती हूँ। During the time of Chandragupta Maurya dams lakes irrigation system were extensively built. मतलब चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड पे जो डैम्स है, इरिगेशन सिस्टम है, ये अच्छे से बनाया जाता था और इसका वर्क है ना हमें उस टाइम पे ज़्यादा देखने को मिलता है। Evidence of sophisticated irrigation work have also been found in, जैसे एविडेंस हमें पाए जाते हैं इरिगेशन वर्क के कि इरिगेशन का काम कौन से कौन से स्टेट्स में ज़्यादा देखने को मिलता था पहले। तो ये आपका उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया और कर्नाटक हो गया, महाराष्ट्र हो गया। तो इन स्टेट से जो है इनका एविडेंस देखने को मिलता है इरिगेशन वर्क का, कि इरिगेशन का वर्क यहाँ ज़्यादा, सिंचाई का वर्क यहाँ पे ज़्यादा किया जाता था।
In the eleventh century Bhopal lake one of the largest artificial lake of its time was built. मतलब भोपाल लेक इलेवेंथ सेंचुरी के अंदर भोपाल लेक जो था वो सबसे बड़ा आर्टिफिशियल लेक था। In the fourteen century the tank in Hauz Khas, ये हौज खास जो है दिल्ली के अंदर है, construct by Iltutmish for supplying water to Siri Fort area. इसमें आपको बताया कि फोर्टीन सेंचुरी में एक हौज खास जो दिल्ली के अंदर है वहाँ पे एक, अ, मतलब, अ, इल्तुतमिश ने, अ, टैंक बनवाया था, ठीक है, और ये पानी सप्लाई के लिए बनाया था श्री फोर्ट एरिया के अंदर। तो ये आप लोग जो है थोड़ा जनरल नॉलेज के लिए याद करके रख सकते हो। I hope आपको समझ में आया होगा, और ये आप वापस एक बार खुद से भी रीड कर लेना। What are dams and how do they help us in conserving and managing water? अब ये डैम्स क्या है और ये हमें किस किस तरह से हेल्प करते हैं पानी को कंजर्व करने में और मैनेज करने में। Dams were traditionally built to impound rivers and rainwater that could be used later to irrigate agriculture fields. मतलब डैम क्यों बनाया जाता है? डैम सबसे बड़ा यही पर्पस है डैम का कि भाई जो डैम्स है वो बना लो तो उससे क्या है कि खेतों के अंदर मतलब सिंचाई आराम से हो सकती है। जैसे कई ऐसे एरिया होते हैं जहाँ पे पानी की थोड़ी ज़्यादा कमी होती है, जहाँ पानी देखने को नहीं मिलता, तो वहाँ पे डैम्स बना दिए जाते हैं ना रिवर्स के ऊपर, तो वहाँ पे जो इरीगेशन सिस्टम है वो ईजिली वर्क कर सकता है। पानी जो है, पानी मतलब वहाँ से लेके और हमारे एग्रीकल्चर को मतलब अच्छा प्रोडक्शन के लिए हम क्या करते हैं कि वहाँ पे वहाँ से पानी की हेल्प ले सकते हैं। तो डैम्स इसलिए बनाए जाते हैं। Today dams are built not, अभी का टाइम पे डैम्स बस इरिगेशन सिस्टम के लिए ही नहीं बट फॉर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन। अभी हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कराने के लिए भी डैम्स का निर्माण करवाते हैं। मतलब इरिगेशन सिस्टम तो कर, इसके लिए तो करते ही हैं इसका निर्माण, लेकिन इसके साथ साथ हमें इलेक्ट्रिसिटी पर्पस के लिए भी हम क्या करते हैं, डैम्स का निर्माण करवाते हैं। Water supply for domestic, domestic and industrial use, flood control, recreation, inland navigation, fish breeding, इन सब वर्क के लिए, जैसे कोई डोमेस्टिक यूज़ के लिए वाटर का उसमें से यूज़ कर लिया, या फिश ब्रीडिंग हो गया, या फ्लड कंट्रोल, इन सब में भी डैम जो है ये बहुत अच्छे से काम आता है। तो डैम का इसलिए निर्माण करवाया जाता है। Hence dams are now referred to as multipurpose project. अब है ना डैम को मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पहले तो बस इरिगेशन सिस्टम के लिए हम डैम बनाते थे, लेकिन अभी बहुत सारे पर्पस के लिए हम डैम बनाने लग गए। जैसे इलेक्ट्रिसिटी के लिए बनाना स्टार्ट कर दिया, जैसे हमने नेविगेशन सिस्टम के लिए बनाना स्टार्ट कर दिया, फ्लड कंट्रोल के लिए हमने इसको डैम्स को बनाना स्टार्ट कर दिया। तो इसी वजह से इसको मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है। Where the many uses of the impounded water are integrated with one another, क्योंकि इसमें बहुत सारे यूजेस जुड़े हुए हैं ना, इसलिए डैम्स को मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपको एग्जाम्पल दिया है, in the Sutlej Beas river basin the Bhakra Nangal project water is being used both for hydel power production and irrigation. जैसे बताया है कि एक सतलुज रिवर है, ठीक है, ब्यास रिवर है, तो वहाँ पे भाखरा नांगल प्रोजेक्ट बनाया गया है, ठीक है। सतलुज रिवर के ऊपर भाखरा, भाखरा नांगल प्रोजेक्ट जो है डैम ये बनाया गया है, और ये किस चीज़ के लिए, एक तो हाइडल पावर प्रोडक्शन के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए, और दूसरा इरिगेशन के लिए बनाया गया है, ठीक है। और ये भाखरा नांगल प्रोजेक्ट जो है ये हिमाचल प्रदेश के अंदर बनाया गया है, हिमाचल प्रदेश और सतलुज रिवर, हिमाचल प्रदेश सतलुज रिवर।
I hope आपको समझ में आया होगा। ये जनरल के लिए आप याद करके रख सकते हो कि जैसे आपको पूछ लिया जाए कि जो भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट है ये कौन सी रिवर पे बनाया गया है, तो सतलुज रिवर, सतलुज और ब्यास रिवर, ओके। एंड ये मतलब कौन से स्टेट में है, तो ये हिमाचल प्रदेश आप बता सकते हो। और किस चीज़ के लिए बनाया गया है, तो ये हाइडल पावर प्रोडक्शन के लिए और इरिगेशन फैसिलिटी के लिए बनाया गया है। सिमिलरली इसी तरह से हीराकुंड प्रोजेक्ट जो है, ये Hirakud project in Mahanadi basin, integrate conservation of water with flood control, ये किस लिए बनाया गया? फ्लड कंट्रोल के लिए बनाया गया है। और ये जो हीराकुंड प्रोजेक्ट है ये उड़ीसा में बनाया गया है, उड़ीसा में बनाया गया है। और कौन सी रिवर पे? महानदी बेसिन के ऊपर बनाया गया है। और ये किस लिए? वाटर, एक तो वाटर को कंजर्व करने के लिए, एक फ्लड कंट्रोल के लिए। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि जैसे आपको पूछ लिया जाए कि भाई भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो है ये कौन से स्टेट में, तो हिमाचल प्रदेश के अंदर है। और कौन सी रिवर पे है? सतलुज और ब्यास रिवर पे है। और वैसे ही हीराकुंड प्रोजेक्ट जो है उड़ीसा के अंदर है। और कौन सी रिवर के ऊपर? तो महानदी रिवर के ऊपर। किस लिए बनाया गया है? वाटर कंजर्वेशन के लिए, फ्लड कंट्रोल के लिए। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि डैम्स हम क्यों बनाते हैं, डैम्स क्यों बनाते हैं हम। डैम जो है पहले इरिगेशन पर्पज़ के लिए बनाया जाता था, लेकिन अभी इसके बहुत ज़्यादा पर्पस है, जैसे इसको इलेक्ट्रिसिटी के लिए, फ्लड कंट्रोल के लिए, ठीक है, नेविगेशन, फिश ब्रीडिंग, बहुत सारे अदर बहुत सारे पर्पस के लिए हम डैम्स बनाते हैं। तो इसी वजह से इसको मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि बहुत सारे पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इसलिए इसको मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है। और इसमें आपको दो डैम्स के बारे में भी बताया है, एक तो भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट है और एक हीराकुंड प्रोजेक्ट है। भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो हिमाचल हिमाचल प्रदेश के अंदर है। और ये कौन सी रिवर के ऊपर है? तो ये जो है सतलुज और ब्यास रिवर। और वैसे हीराकुंड प्रोजेक्ट जो है ये उड़ीसा में बनाया गया है। कौन सी रिवर के ऊपर बनाया गया है? महानदी बेसिन के ऊपर। और किस चीज़ के लिए? तो वाटर कंजर्वेशन फ्लड कंट्रोल के लिए बनाया गया है। I hope आपको पूरा समझ में आया होगा। Multipurpose projects launched after independence, ये जितने भी मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स है ये इंडिपेंडेंस के बाद में ही लॉन्च किया गया था। इस किस चीज़ के लिए? तो एक तो ये हमारे नेशन को डेवलप करने में हेल्प करता है। जैसे डैम जो बनाते हैं तो इससे हमारी इकोनॉमिक प्रोग्रेस है, डेवलपमेंट भी हो रही है, तो इसी वजह से डैम्स को बनाया जाता है। Jawaharlal Nehru proudly proclaimed the dams as a temple of modern India. ये आपको पूछा जा सकता है कि जो जवाहरलाल नेहरू है, इन्होंने डैम को किस नाम से बुलाया है, तो ये बोला है इसको temple of modern India. Dams को जवाहरलाल नेहरू ने बोला है टेम्पल्स ऑफ मॉडर्न इंडिया। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है। The reason being that it would integrate development of agriculture and the village economy with rapid industrialization and growth of the urban economy. अब ये इसका कारण क्यों है कि इसको टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया क्यों बोला गया? क्योंकि ये हमारे डेवलपमेंट में हेल्प करता है, इकोनॉमिक प्रोग्रेस में हेल्प करता है, ठीक है। जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन ये बढ़ रहा है, तो इसके साथ हमारी ये इकोनॉमी और जितनी भी चीज़ें हैं इसको डेवलप करने में भी हेल्प करता है। इसी वजह से इसको टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया बोला गया है और जे एन नेहरू के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इनको बोला गया है टेम्पल ऑफ मॉडर्न इंडिया। तो फ्रेंड्स आई होप आपको इतना समझ में आया होगा।
We will meet in next part of this video. Till then bye, have a nice day.